हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम ईवीएस का 19 चैप्टर करेंगे जिसका नाम है my delightful school. इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, ठीक है? और इस वीडियो को मैं दो पार्ट में बनाऊंगा। पार्ट वन जो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ ये है, और पार्ट टू का जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा आपको। वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो वहाँ से आपको पार्ट टू मिल जाएगा, और ये लिंक आपको एक एक दो दिन में अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है? और उसी लिंक के नीचे मैं दूसरा लिंक दिया हूँ जिस पे आप क्लिक करोगे तो आपको फोर्थ स्टैंडर्ड के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। लेकिन इससे पहले बच्चों, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। ओके, चलो देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो क्या है, my delightful school. माई मतलब बच्चों मेरा, डिलाइटफुल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो सुहाना या तो प्यारा। क्या बोला है यहाँ पे कि मेरा प्यारा स्कूल, मेरा अच्छा सुहाना प्यारा स्कूल, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखते हैं स्कूल के बारे में हमें क्या क्या दिया गया है चैप्टर में, वो हम देखेंगे अभी। ओके, चलो भी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो क्या है, can you tell मतलब बच्चों क्या आप बता सकते हो। क्या है, the above pictures shows how children are learning happily. Above मतलब बच्चों ऊपर, पिक्चर मतलब तस्वीर, शो मतलब बच्चों दिखाना, हाउ मतलब कैसे, चिल्ड्रन मतलब बच्चों बच्चे, लर्निंग मतलब सीखना, हैप्पीली मतलब खुशी खुशी। क्या बोला है कि जो ऊपर जो तस्वीर है उस वो हमें दिखा रही है कि बच्चे कैसे हंसी खुशी सीख रहे हैं। देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं, देखो ये बच्चे लोग यहाँ पे एकदम खुश होकर साइंस लैब में हैं। यहाँ पे देखो लाइब्रेरी में पढ़ रहे हैं बच्चे खुश होकर। यहाँ पे टीचर देखो ज्योग्राफी पृथ्वी के बारे में पढ़ा रही है, सब बच्चे खुश है। यहाँ पे देखो ये आ, कलर कर रहे हैं खुश होकर, यहाँ पे खेल रहे हैं बच्चे खुश होकर, सब सीख रहे हैं, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो, which of these pictures did you like the most. Which मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कौन सा, पिक्चर मतलब बच्चों तस्वीर, लाइक मतलब बच्चों पसंद, मोस्ट मतलब ज़्यादा। क्या बोला है कि आपको इनमें से सबसे ज़्यादा कौन सी तस्वीर पसंद आ रही है। तो बच्चों इसमें से देखो आपको कौन से जो बच्चे काम कर रहे हैं सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है वो आप बताओ, ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताओ। ओके, देखते हैं अभी आगे। Why did you like that picture most. Why मतलब बच्चों क्यों, लाइक मतलब पसंद, पिक्चर मतलब तस्वीर, मोस्ट मतलब बच्चों अब बच्चों को बहुत ज़्यादा। क्या बोला यहाँ पे, आपको वो तस्वीर सबसे ज़्यादा पसंद क्यों है। ये तस्वीर में से जो भी तस्वीर आपको सबसे ज़्यादा पसंद है वो आपको पूछा है क्यों सबसे ज़्यादा पसंद है, क्योंकि बच्चों आपको करना पसंद होएगा वो काम, इसलिए आपको पसंद रहेगा, तो आप वजह भी साथ साथ बता सकते हो। ओके, आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो क्या लिखा है यहाँ पे, we go to school to learn, we make many friends in school. Go मतलब जो जाना, वी मतलब हम, लर्न मतलब सीखना, मेक मतलब जो बनाना, मेनी मतलब बहुत, फ्रेंड मतलब दोस्त। क्या बोले यहाँ पे कि हम स्कूल जाते हैं सीखने के लिए और हम स्कूल में बहुत सारे दोस्त बनाते हैं। We study with with each others help. Study मतलब बच्चों पढ़ना, वी मतलब हम, अदर मतलब बच्चों दूसरे, हेल्प मतलब मदद। क्या बोले कि हम एक दूसरे की मदद से पढ़ते हैं। We play together and share our tiffins. Play मतलब खेलना, टुगेदर मतलब बच्चों साथ में, शेयर मतलब बच्चों बांटना, और मतलब हमारा टिफिन मतलब खाने का डब्बा। क्या बोला है कि हम साथ में खेलते हैं और हमारे जो खाने का डब्बा है वो हम शेयर करते हैं, एक दूसरे के साथ बांटते हैं। We take part in the school functions and go on trips together. Take मतलब जो लेना, पार्ट मतलब हिस्सा, फंक्शन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो आ, कार्यक्रम होता है, कार्यक्रम, ट्रिप, ट्रिप मतलब बच्चों जो जिसपे जैसे पिकनिक ये सब, टुगेदर मतलब बच्चों साथ में। क्या बोले कि हम जो हमारे स्कूल में कार्यक्रम होता है, जो फंक्शन होता है, उसमें हम हिस्सा लेते हैं और हम ट्रिप साथ में जाते हैं। We come together to clean and decorate the classroom. Come मतलब बच्चों आना, वी मतलब हम, टुगेदर मतलब बच्चों साथ में, क्लीन मतलब साफ करना, डेकोरेट मतलब बच्चों सजाना। क्या बोले कि हम साथ में आकर क्लास को साफ करते हैं और सजाते हैं। There are so many things which we do together. So मतलब मेनी मतलब बच्चों बहुत, थिंग्स मतलब चीज़ें, विच मतलब बच्चों कौन, कौन सी, टुगेदर मतलब जो साथ में। क्या बोला है कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो हम साथ में करते हैं। It is great fun to do so. Great मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बहुत ज़्यादा, फन मतलब मज़ा। क्या बोला है कि ये ये करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। What can we do to make sure that every child in the class finds it is fun to learn. What मतलब बच्चों क्या, वी मतलब हम, डू मतलब करना, श्योर मतलब बच्चों पक्का, एवरी मतलब हर, चाइल्ड मतलब बच्चा, फाइंड मतलब बच्चों अब बच्चों को ढूंढना, फन मतलब मज़ा, लर्न मतलब सीखना। यहाँ पे क्या बोले कि हम क्या ऐसा कर सकते हैं जिससे कि हर एक बच्चा जो क्लास में है वो पढ़ने को बहुत ही ज़्यादा मज़े से, जो पढ़ना लिखना है वो बहुत ही ज़्यादा मज़े से करे, ठीक है। तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं वो आपसे पूछा है। ओके, अभी आगे देखते हैं, हमें आगे बताया होगा वो हम क्या कर सकते हैं। ओके, तो अभी चलते हैं अगले पेज पे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बच्चों वो तो हमें नहीं बताया हम कैसे क्लास में हर एक बच्चे के लिए पढ़ाई मज़ेदार कर सकते हैं। तो देखो आप अपने वर्ड्स में बता सकते हो। देखो अगर हम देखें तो हर एक बच्चे को ऐसे करना चाहिए कि उसके क्लास में सब लोग उसके दोस्त बने रहे, टीचर अच्छे से उनसे बात करे, तब बच्चे जो रहेंगे वो अच्छे से पढ़ेंगे, मज़े से पढ़ेंगे। ओके, चलो भी आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो, डू you know, no मतलब बच्चों जानना, मतलब क्या आपको पता है, क्या आप जानते हो, क्या है देखते हैं। I got a letter, got मतलब बच्चों मिलना, लेटर मतलब चिट्ठी, मतलब क्या बोला है कि मुझे एक चिट्ठी मिली। देखते क्या है, this is the story of a school in Kolavali in Ratnagiri district. Story मतलब बच्चों कहानी, डिस्ट्रिक्ट मतलब बच्चों जिला। क्या बोला है कि ये कहानी एक स्कूल की है जो कोलावली में है, रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में। The teacher took his students to the post office to show them how the postal system works. Took मतलब बच्चों आप बोल सकते हो ले जाना, स्टूडेंट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो विद्यार्थी, पोस्ट ऑफिस मतलब बच्चों क्या होता है, मतलब जो आप डाकघर बोल सकते हो, जहाँ पे, जहाँ से चिट्ठी ये सब पहुँचाई जाती है, मिलती है वहाँ पे। शो मतलब दिखाना, दे मतलब उन्हें, हाउ मतलब कैसे, वर्क मतलब बच्चों काम। क्या बोला है कि जो टीचर है उनकी, जो ये जो स्टूडेंट है रत, रत्नागिरी जो स्कूल है रत्नागिरी में, वो स्कूल की जो टीचर है वो बच्चों को लेके गई पोस्ट ऑफिस में उन्हें दिखाने के लिए कि जो पोस्टल सिस्टम है, मतलब जो चिट्ठी कैसे एक जगह से दूसरी जगह जाती है, वो सब दिखाने के लिए। He explained its working to the students, but to give them a first hand experience of how it works, he used a novel idea. Explain मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि बताना, सिखाना, वर्किंग मतलब बच्चों काम, स्टूडेंट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो विद्यार्थी, बट मतलब लेकिन, गिव मतलब बच्चों देना, देम मतलब बच्चों उन्हें, फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस मतलब बच्चों सीधा सीधा उनको बताना, हाउ मतलब कैसे, वर्क मतलब काम, नोवेल आइडिया मतलब बच्चों एक बहुत ही महान विचार, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि उन बच्चों को टीचर ने बताया कि जो ये पोस्ट ऑफिस है कैसे काम यहाँ पे होता है, लेकिन उनको सीधे सीधे बताने के लिए टीचर ने क्या किया, टीचर के पास एक बहुत ही अच्छा आइडिया आया, बहुत ही अच्छा विचार आया। क्या विचार है देखते हैं। He wrote a letter to every child telling them about their progress in studies, in sports, their interest and activities. Wrote मतलब बच्चों लिखना, लेटर मतलब चिट्ठी, एवरी मतलब बच्चों हर एक, चाइल्ड मतलब बच्चा, टेलिंग मतलब बोलना, प्रोग्रेस मतलब बच्चों आप बोल सकते हो सुधार, स्टडीज मतलब बच्चों पढ़ाई, स्पोर्ट मतलब बच्चों खेल, इंटरेस्ट मतलब बच्चों दिलचस्पी, एक्टिविटीज मतलब बच्चों काम। क्या बोले हैं कि जो टीचर थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने हर एक बच्चे को एक चिट्ठी लिखी। उस चिट्ठी में ये बताया कि वो बच्चा पढ़ाई में कैसे अच्छा हुआ है, खेल में और जो भी दूसरे काम है उसमें उसने कैसे अच्छा अपने परफॉर्म किया है, अच्छे से कैसे किया है, वो सब लिखते हुए टीचर ने हर एक बच्चे को एक चिट्ठी लिखी। The children were thrilled to see the letters. Children मतलब जो बच्चे, थ्रिल्ड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा रो, रोमांचक, सी मतलब देखना, लेटर मतलब चिट्ठी। क्या बोला कि जो बच्चे थे वो बहुत ही ज़्यादा रोमांचित थे वो चिट्ठी को देखने के लिए। They showed their letter to everyone saying I got a letter. Show मतलब जो दिखाना, लेटर मतलब चिट्ठी, एवरी वन मतलब जो हर एक, सेइंग मतलब बच्चों अब उसको कहना, लेटर मतलब जो चिट्ठी। क्या बोला है कि वो जो बच्चे थे उन्होंने अपना जो अपनी जो चिट्ठी थी वो हर एक हर एक जन को दिखाते हुए ये बोले कि मुझे एक चिट्ठी मिली है। Some even sent a reply to the letter. Some मतलब जो कुछ, इवन मतलब यहाँ तक, सेंट मतलब भेजना, रिप्लाई मतलब जवाब, लेटर मतलब चिट्ठी। यहाँ पे क्या बोला है कि यहाँ तक कि कुछ लोग जो थे उन्होंने उस चिट्ठी का जवाब भी भेज दिया। They sent greeting cards to the teacher at the time of Diwali. Send मतलब बच्चों भेजना, टाइम मतलब समय। क्या बोले है कि जो बच्चे थे उन्होंने अपने टीचर को एक ग्रीटिंग कार्ड बना के दिवाली के समय भेजा। A few days later the teacher taught the students how to send emails. फिर मतलब बच्चों कुछ डेज मतलब दिन, लेटर मतलब बच्चों बाद में, टीचर मतलब बच्चों शिक्षक, टॉट मतलब सिखाना, स्टूडेंट मतलब बच्चों विद्यार्थी, हाउ मतलब कैसे, सेंड मतलब भेजना। क्या बोले कि जो टीचर है उन्होंने कुछ दिनों बाद बच्चों को ये भी सिखाया कि ईमेल से कैसे हम, जो ईमेल रहते हैं वो कैसे भेज सकते हैं दूसरों को, वो भी सिखाया। One letter sent by the teacher awakened a new enthusiasm in the students. Letter मतलब बच्चों चिट्ठी, सेंड मतलब भेजना, अवेकेंड मतलब बच्चों आप बच्चों जागरूक करना, एंथुसियाज्म मतलब बच्चों उत्साह, ठीक है। क्या बोले कि एक जो लेटर था जो बच-, टीचर द्वारा बच्चों को भेजा गया था उसने बच्चों में एक नई उत्साह डाल दी थी। The school became a enjoyable place for them. Become मतलब बच्चों होना, इंजॉयबल बच्चों मतलब बच्चों रोमांचक, प्लेस मतलब जगह, देम मतलब उन्हें। क्या बोले कि जो स्कूल था उनके लिए अब एक रोमांचक, एक रोमांच भरी जगह बन गई थी, ठीक है। तो देखो ये टीचर ने इस तरीके से इस स्कूल को एक रोमांच भरी जगह बना दी, एक बहुत ही ज़्यादा, अ, खुशहाल जगह जहाँ पे बच्चे लोग सीखते हैं वैसी जगह बना दी, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है यहाँ पे। देखो अभी यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, ट्राई दिस, मतलब बच्चों ये आपको ट्राई करना है। क्या है देखो, have a three leg race with the other students in your class. Three मतलब बच्चों तीन, लेग मतलब बच्चों पैर, रेस मतलब बच्चों आप बोल सकते हो दौड़, अदर मतलब दूसरे, स्टूडेंट मतलब बच्चों, अ, विद्यार्थी। क्या बोला है कि एक आप एक काम करो, एक तीन पैरों की रेस मतलब एक दौड़ करो आप दूसरे जो स्टूडेंट्स है आपके क्लास में उनके साथ। कैसे बच्चों, यहाँ पे देखो दो बच्चे रहते हैं, उन दोनों के एक एक पैर आपस में बाँध दिए जाते हैं, तो इसको थ्री लेग रेस बोलते हैं। क्योंकि देखो बच्चों एक, ये दोनों को मिला के एक पैर बना है, दो तीन, तो एक दो तीन पैर से हम भागते हैं तो इसको थ्री लेग रेस बोलते हैं। देखो हर एक बच्चे वैसे ही किए हैं, ओके। आगे देखते हैं क्या है, why could some pairs reach the finish line without stumbling और फॉलिंग। वाई मतलब बच्चों क्यों, सम मतलब कुछ, पैर मतलब जोड़ी, रीच मतलब पहुँचना, फिनिश लाइन मतलब बच्चों आखिरी जो लाइन है वो, विथआउट मतलब बिना, स्टम्बलिंग मतलब लड़खड़ाना, फॉलिंग मतलब गिरना। क्या बोले है कि ऐसा क्यों कि कुछ जो जोड़ी है वो बिना लड़खड़ाए बिना गिरे फिनिश लाइन पे पहुँच गई, ठीक है। तो बच्चों जो देखो ऐसा हो सकता है कि उनके आपस में तालमेल बहुत अच्छा होगा, इसलिए वो बिना गिरे बिना लड़खड़ाए फिनिश लाइन तक पहुँच गए। देखो यहाँ पे कुछ बच्चे हैं जो फिनिश लाइन पर बिना गिरे बिना लड़खड़ाए पहुँच गए हैं। Why did some pairs fall while running. Why मतलब बच्चों क्यों, सम मतलब कुछ, पैर मतलब जोड़ी, फॉल मतलब गिरना, रनिंग मतलब दौड़ना। क्या बोले कि और ऐसा क्यों है कि कुछ जोड़ी जो है वो दौड़ते समय गिर गए। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो दो, ये दो जो बच्चे हैं ये दौड़ते समय गिर गए हैं, तो ये आपको पूछा है क्योंकि इनके बीच में तालमेल अच्छा नहीं रहा होगा इसके लिए, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं क्या है। अभी यहाँ पे देखो यहाँ पे अभी आपको क्या दिया हुआ है, if we help each other we can succeed at anything. If मतलब बच्चों अगर, हेल्प मतलब मदद, ईच अदर मतलब बच्चों एक दूसरे, सक्सीड मतलब बच्चों कामयाब, एनीथिंग मतलब बच्चों कुछ भी। मतलब क्या बोला बच्चों, अगर हम एक दूसरे की मदद करें तो हम किसी भी चीज़ में कामयाब हो सकते हैं। वर्क बिकम इंजॉयबल, वर्क मतलब बच्चों काम, बिकम मतलब होना, इंजॉयबल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो मज़ेदार। क्या बोला है कि जो काम है वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हो जाता है। आगे ये देखो, in order to help one another we must first understand our mutual needs and difficulties. Help मतलब बच्चों मदद, अनदर मतलब बच्चों दूसरे, फर्स्ट मतलब पहले, अंडरस्टैंड मतलब बच्चों समझना, और मतलब बच्चों हमारा, म्यूचुअल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो समान, एक जैसा, नीड मतलब ज़रूरत, डिफिकल्टीज मतलब बच्चों मुश्किल, मुश्किलें, या तो आप बोल सकते हो मुसीबतें। क्या बोला है कि एक दूसरों की, एक दूसरों की मदद करने के लिए हमें पहले एक दूसरों की जो समान, जो एक जैसी ज़रूरत है और जो परेशानी है वो हमें समझना पड़ेगा। Do we try to understand the needs of our classmates? We मतलब बच्चों हम, ट्राई मतलब कोशिश करना, अंडरस्टैंड मतलब बच्चों समझना, नीड्स मतलब ज़रूरत, और मतलब हमारे क्लासमेट मतलब बच्चों जो हमारे क्लास में हमारे दोस्त हैं। क्या बोले हैं कि क्या हमने अपने जो क्लास में हमारे दोस्त हैं, जो क्लास में हमारे साथ रहते हैं, उनकी ज़रूरत समझने के लिए कभी हमने कोशिश की है? There may be a new student in a in class और a student who lives far away from their parents. May be मतलब बच्चों हो सकता है, स्टूडेंट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो विद्यार्थी, लिव मतलब रहना, फार अवे मतलब जो बहुत दूर, पेरेंट्स मतलब माता पिता। क्या बोले कि हो सकता है हमारे क्लास में एक नया बच्चा हो या तो एक ऐसा बच्चा हो जो अपने माता पिता से बहुत दूर रहता हो पढ़ाई लिखाई के लिए। There may be someone who speaks a different language at home. Someone मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कोई, स्पीक मतलब बोलना, डिफरेंट मतलब अलग, लैंग्वेज मतलब बच्चों भाषा, होम मतलब घर। क्या बोला है कि हो सकता है हमारे साथ कोई ऐसा हो क्लास में जो अलग भाषा घर पे बोलता हो। Some may have an older brother or sister to help them and some may not. Some मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि कुछ, ओल्डर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बड़े, ब्रदर मतलब भाई, सिस्टर मतलब बहन, हेल्प मतलब मदद, सम मतलब बच्चों कुछ, नॉट मतलब नहीं। क्या बोला है कि हो सकता है कुछ लोगों के बड़े भाई या तो बड़ी बहन हो उनकी मदद करने के लिए और कुछ के नहीं हो। Because of this diversity everyone has different needs. Because मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि क्यों, इसलिए, डाइवर्सिटी मतलब बच्चों विभिन्नता, एवरीवन मतलब बच्चों हर, आप बोल सकते हो हर कोई, डिफरेंट मतलब अलग, नीड मतलब ज़रूरत। क्या बोला है कि इस जो ये, ये, क्योंकि इस डाइवर्सिटी, इस विभिन्नता के कारण सभी लोगों की ज़रूरत अलग-अलग होती है, ठीक है। We must try to understand these needs. Understand मतलब जो समझना, वी मतलब हम, नीड्स मतलब ज़रूरत। क्या बोला है कि हमें इन ज़रूरतों को समझना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखते क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, in school we meet different kind of students. Meet मतलब बच्चों मिलना, डिफरेंट मतलब अलग, स्टूडेंट मतलब बच्चों विद्यार्थी। क्या बोले कि स्कूल में हम अलग अलग तरीके के विद्यार्थी या बच्चे आप बोल सकते हो उनसे मिलते हैं। There are there are a few people who can not see and few who can not hear. Few मतलब जो कुछ, पीपल मतलब लोग, सी मतलब देखना, फ्यू मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कुछ, हियर मतलब सुनना। क्या बोले कि आ, ऐसे भी लोग होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो देख नहीं सकते हैं और ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जो सुन नहीं सकते हैं। A few can not walk easily, few मतलब जो कुछ, वॉक मतलब चलना, इजीली मतलब आसानी। क्या बोला है कि और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो आसानी से चल नहीं सकते हैं। आगे क्या है, the needs of students such as these are different and special. Needs मतलब बच्चों ज़रूरत, दीज मतलब बच्चों ये, डिफरेंट मतलब अलग, स्पेशल मतलब खास। मतलब बच्चों क्या बोला है कि जो इन बच्चों की जो ज़रूरत है वो अलग होती है, वो खास रहती है। We can understand them only by getting to know them well. We मतलब बच्चों हम, अंडरस्टैंड मतलब समझना, ओनली मतलब सिर्फ, गेटिंग मतलब बच्चों अब तो मिलना, नो मतलब बच्चों जानना, देम मतलब उन्हें, वेल मतलब अच्छे से। क्या बोला है कि हम इनकी ज़रूरतों को तभी समझ सकते हैं जब हम उनको अच्छे से जानेंगे, हम उनके बारे में अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा ये पार्ट वन कंप्लीट हो गया है, ठीक है बच्चों। पार्ट टू का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा एक दो दिन में, वहाँ से आप पार्ट टू भी देख लेना, ठीक है। तो बच्चों अभी हम मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.